असलाम वालेकूम सस्त्रियक का नमस्ते हिंदुस्तान भारत इंडिया मेरा तेश अरे देखो मेरा देश ऐसे गिर रहा है दीरे दीरे अच्छा मैंने इसलिए लाइव आया हूं मैं कश्मीर से शूटिंग छोड़के कि मेरी अम्मी का उनलों का फोन आया मेरे घर पे लेटर राया मैंने आली डेविट्सन के बारे में मैंने गाय माता के बारे में एक मैसे चोड़ा के देखो गाय माता का यह भीघरा है मैं ये ब lateral के हिंदुस्तान में ये गौर अक्षक है ये सब लोग मिलके इंसानों को मार रहे है हमारे कई लोगों को मार दिया गया इंसानों को और कोई कुछ नहीं बोल रहा है मेरे पास एक बहुत बड़ा मुद्दा इन लोगों के लिए इतना बड़ा मुद्दा है अगर आप लोग मर्द हो, माई के लाल हो मोदी जी, योगी जी और गौर अक्षक ये है हारली डेविट्शन हारली डेविट्शन ये बेल्ट है ये मैंने कल एरपोर्ट से खरीदा है ये उसका बिल है आठ अजार रुपे खर्चा किया है मैंने अब मैं गौरक सक्षो से और मोदी जी से और योगी जी से ये बोलता हूँ के हारली डेविट्शन गाए माता का बेल्ट बेच रहा है इस इस अ काव लेदर बेल्ट जो पूरे हिंदुस्तान में पूरे वर्ड में बिकरा है काव लेदर बेल्ट और मैं तुम लोगों की हेल्प कर रहा हूँ तुम लोगों का मजाक नहीं उड़ा रहा हूँ क्योंकि तुम लोग हमारे हिंदुस्तान में हिंदु-मुस्लिम करवा के दंगे करवाना चाते हो और हम लोगों को अपस में बाटना चाहते हो होता तुम लोगों से कुछ नहीं है खाली बाते करवा लो एक अकेले इंसान को 20 लोग लकडी से और पाइप से मरवा लो ये कर लो बस तुम लोग तुमसे और जादा कुछ होता नहीं है देश में हम लोगों को आपस में बाट दो Harley Davidson ओ योगी Harley Davidson कोई भी गौरक्षक और कोई भी जो लोग है Harley Davidson के अंदर जाए और जाके पूछे I want cow leather belt cow leather हाथ का ये cow leather jacket सब विकरा है तो जाके Harley Davidson बन कराओ उनको मारो गरीबों को मार के कुछ नहीं मिलने वाला है समझे की नहीं मतलब क्या हो गया है जो काते है वो पच्टा नहीं है जो कमाते है वो बच्टा नहीं है पर इन लोग सब पैसे भी अंदर कर रहे है हिंदुस्तान में क्या धंगे कराना चाते हो मेरे भाई हाली डेविटसन बन कराओ तो मानूंगा मैं और हाँ मैंने कई गाये देखी है रस्ते पे कान कड़ गया है सिंग निकल गया है विचारी बिमार है उनका भी तो जा के इलाज कराओ खाली बाते करते हो गौरक्षकों के नाम पे पाली डेविटसन को बन कराओ और हाँ हम हिंदू मुसल्मानों को आपस में भड़काना बन करो समझे के नहीं नहीं तो ये लोग तभी भड़क गए न तो तुम लोग पिचक जाओगे समझे के नहीं और मेरे यां कितने भी लेटर भेज़ दो मुझे कितने भी केस कर दो मैं वही बोलूँगा जो सच है समझे के नहीं अस्सलाम वालेकुम अल्लाफिस दुआओं में याद रखना मेरे जिक्र का जुबाँ पे सुवाद रखना अल्लाफिस